Hello friends, welcome back to our channel education and learning point. दोस्तों, ये आज का हमारा टेस्ट नंबर 18 है और इसकी शुरुआत करने से पहले मैं आपको एक छोटी सी जानकारी दे दूं। हमने इस टेस्ट के बाद से थोड़ा सा बदलाव किया है। ये 20 प्रश्न होते हैं इसमें और 20 प्रश्न के बाद जो अंत में प्रश्न होगा वो आपका क्वेश्चन ऑफ द डे होगा, जिसमें आपको सही उत्तर देना होगा और सही उत्तर देने वाले जो भी स्टूडेंट होंगे उनका कमेंट हम सही उत्तर और सबसे पहले जो सही उत्तर देंगे तो उनका कमेंट हम कमेंट सेक्शन में पिन कर देंगे, जो सबसे पहले दिखाई देगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने पहले प्रश्न की। पहला प्रश्न है हमारा, भारत के संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद ने किस अनुच्छेद में संसद को 25 जनवरी 1965 के बाद भी आधिकारिक उद्देश्यों के लिए अंग्रेजी के निरंतर उपयोग के लिए कानून द्वारा प्रदान करने का अधिकार दिया? फिर से मैं आपको एक बार ही रिपीट कर दूं, भारत के संविधान के निम्नलिखित में से किसी अनुच्छेद ने संसद को 25 जनवरी 1965 के बाद भी आधिकारिक उद्देश्यों के लिए अंग्रेजी के निरंतर उपयोग के लिए कानून द्वारा प्रदान करने का अधिकार दिया है। Answer is C, option C हमारा सही है, आर्टिकल 343। आर्टिकल 343 में क्या है? इस आर्टिकल में है किसी बात किसी बात के होते हुए भी संसद उक्त 15 वर्ष की अवधि के पश्चात विधि द्वारा अंग्रेजी भाषा या अंकों के देवनागरी रूप का ऐसे प्रयोजनों के लिए प्रयोग उपबंधित कर सकेगी जो ऐसी विधि में विनिर्दिष्ट किए जाएं। फिर से बता दूं मैं आपको, इस आर्टिकल में किसी बात के होते हुए भी संसद उक्त 15 वर्ष की अवधि के पश्चात विधि द्वारा अंग्रेजी भाषा का या अंकों के देवनागरी रूप का ऐसे प्रयोजनों के लिए प्रयोग उपबंधित कर सकेगी जो ऐसी विधि में विनिर्दिष्ट किए जाएं। अच्छा, आर्टिकल जो 343 है वो किससे संबंधित है? वैसे आर्टिकल 343 संबंधित है हमारे संघ की राजभाषा से संबंधित, संघ की राजभाषा से राजभाषा से संबंधित है हमारे आर्टिकल 343। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या 2, जनसंख्या भूगोल की एक शाखा है। जनसंख्या भूगोल की एक शाखा है। Answer is C, human geography, मानव भूगोल। ऑप्शन सी हमारा सही है। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 3, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ कश्मीर के इतिहास का सबसे विस्तृत विवरण देता है? निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ कश्मीर के इतिहास का सबसे विस्तृत विवरण देता है? आंसर इज बी, रजत रंगनी। ये माफ कीजिएगा, यहाँ पर थोड़ा सा मिसप्रिंट है, यहाँ पर है रजत रंगनी, सिर्फ रजत रंगनी, ये जो रजत रंगनी है ये यहाँ का प्राचीन कश्मीर का प्राचीन विस्तृत लिखित इतिहास है। प्राचीन विस्तृत लिखित इतिहास है रजत रंगनी, जो कि कल्हण ने कल्हण ने लिखी थी। कल्हण द्वारा कल्हण द्वारा बारहवीं शताब्दी ईस्वी में लिखी गई थी। बारहवीं शताब्दी ईस्वी में लिखी गई थी रजत रंगनी। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या चार, निम्नलिखित में से किस माता पिता और वरिष्ठ नागरिकों को भरण पोषण और कल्याण अधिनियम 2007 द्वारा बच्चों की परिभाषा में शामिल नहीं किया गया था? निम्नलिखित में से किसी माता पिता और वरिष्ठ नागरिकों के भरण पोषण और कल्याण अधिनियम 2007 द्वारा बच्चों की परिभाषा में शामिल नहीं किया गया था? आंसर इज सी, नाबालिग बेटा। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या पाँच। ये यहाँ पर ये बेस बेसिन कर लीजिएगा इसको, बेसिन मैं यहाँ पर लिख देती हूँ, यहाँ पर आप बेसिन कर लीजिए इसको। बेसिन का लगभग 50 परसेंट महाराष्ट्र में स्थित है। बेसिन का लगभग 50 परसेंट महाराष्ट्र में स्थित है। A Godavari, B Kaveri, C Mahanadi, D Narmada. Answer is answer is बताइए क्या है आंसर होगा इसका A Godavari. Answer is Godavari. ये जो अच्छा पहले ये मुझे बताइए बेसिन क्या होता है, बहुत से लोगों को नहीं पता होगा, हालांकि जानते होंगे काफ़ी बच्चे, बट बेसिन का मतलब कुछ लोगों को नहीं पता होगा। बेसिन का मतलब मैं आपको बता दूं, जहाँ पर नदी और उसकी सहायक नदी, जहाँ पर नदी और उसकी सहायक नदियों द्वारा जल प्रवाहित होकर समुद्र में मिलता है, समुद्र में मिलता है और उस खास इलाके में एक बड़ी सी झील, उस इस वाले एरिया में, जैसे कि एक आ, कोई खास एरिया है वहाँ पर एक बड़ी सी झील का स्वरूप ले ले, ताज़ा झील का स्वरूप ले ले, वह इसका बेसिन या नदी बेसिन कहलाता है। फिर से बता दूं, जहाँ पर नदी और उसकी सहायक नदियों द्वारा जल प्रवाहित होकर समुद्र में मिलता है और उस खास इलाके में एक बड़ी ताज़ा झील का स्वरूप ले ले, वह इलाका बेसिन या नदी बेसिन कहलाता है। Answer is a Godavari. अगला प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या छः, भारत के संविधान का कौन सा भाग देश के भीतर व्यापार और वाणिज्य की स्वतंत्रता प्रदान करता है? भारत के संविधान का कौन सा भाग देश के भीतर व्यापार और वाणिज्य की स्वतंत्रता प्रदान करता है? आ, आ, इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, भाग तेरह। भाग तेरह में क्या है हमारे? भाग तेरह में है भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर, राज्य भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार वाणिज्य एवं समागम, व्यापार वाणिज्य एवं समागम समागम। अच्छा, ये किस आर्टिकल के तहत आता है? ये आता है हमारा आर्टिकल आर्टिकल 301 से 301 से 307 के बीच, आर्टिकल 301 से 307 के बीच भाग तेरह हमारा आता है, जिसमें है भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार, वाणिज्य एवं समागम, आर्टिकल 301 से 307। बाकियों के बारे में भी मैं आपको बता दूं। भाग 20 क्या कहता है हमारा? भाग 20, भाग 20 कहता है हमारा संविधान का संशोधन। संविधान संशोधन है किसका? संविधान का संशोधन, आर्टिकल 368, आर्टिकल 368। और जो हमारा भाग 10 है, भाग 10 क्या कहता है? भाग 10 है हमारा एस टी, एस सी और एस टी एरिया, एरियाज के बारे में बात करता है। एस सी और एस टी के जो एरियाज हैं उनके बारे में बात करता है भाग 10, जो कि आर्टिकल किस आर्टिकल में आते हैं? जो आते हैं हमारे 244 से 244 ए तक, आर्टिकल 244 से 244 ए तक। ये हो गया हमारा भाग 10। और अब बात कर लेते हैं इसकी भाग 15 की। भाग 15 में क्या है? भाग 15 में है हमारा इलेक्शंस, निर्वाचन, निर्वाचन जो कि आते हैं हमारे आर्टिकल 324, 324, 324 से 329 ए तक, 329 ए तक, 324 से 329 ए तक। ये हो गया हमारा आर्टिकल, ये हो गया हमारा भाग 15। और हमारा था भाग 13। भाग 13 तो मैंने बता ही दिया आपको। भाग 13 में क्या है? भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार, वाणिज्य एवं समागम, आर्टिकल 301 से 307। तो इसका जो आंसर है हमारा, इसका जो उत्तर था वो क्या था? इसका उत्तर था हमारा डी, भाग 13। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या 7। राठवा निघेर गुजरात की राठवा जनजाति द्वारा किस अवसर पर किया जाने वाला नृत्य है? राठवा निघेर गुजरात की राठवा जनजाति द्वारा किस अवसर पर किया जाने वाला नृत्य है? आंसर इज बी, होली। ये गुजरात की राठवा जनजाति द्वारा नृत्य है जो कि होली के अवसर पर किया जाता है। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या 8। हर साल फरवरी में शिल्पग्राम में मनाया जाता है। हर साल फरवरी में शिल्प शिल्पग्राम में मनाया जाता है। आंसर इज ए, ताज महोत्सव, जो कि फरवरी के महीने में यानी फर्स्ट वीक में या सेकंड वीक में लग जाता है ये ताज महोत्सव। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या है 9। बाकियों के बारे में मैं माफ़ कीजिएगा, बाकियों के बारे में भी एक बारी जानकारी मैं आपको दे दूं। ये जो नृत्यांजलि नृत्य है, नाट्यांजलि जो नृत्य है, ये ये कहाँ पर होता है? ये होता है हमारा तमिलनाडु का। तमिलनाडु राज्य का ये त्यौहार है। इस त्यौहार का जो आयोजन होता है वो भगवान नटराज को श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए किया जाता है, नाट्यांजलि नृत्य। और जो हमारा तानसेन म्यूजिक फेस्टिवल है ये कहाँ होता है? ये हमारा होता है ग्वालियर, एमपी के एमपी के ग्वालियर में तानसेन म्यूजिक फेस्टिवल। और जो हमारा ज़ीरो फेस्टिवल है ये कहाँ होता है? ये होता है हमारा अरुणाचल प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश में। और जो इसका आंसर था वो हमारा आंसर है ए, ताज महोत्सव। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या नौ, निम्नलिखित में से कौन सा महेश आ, कौन सा महेश तिरुवनंतपुरम में स्थित है? कौन सा पैलेस? ये माफ़ कीजिएगा, यहाँ महेश है, यहाँ पे पैलेस है, ये पैलेस की जगह महेश हो गया है। तो निम्नलिखित में से कौन सा पैलेस तिरुवनंतपुरम में स्थित है? तो answer is D, Kanakukkun palace. Kanakukkun palace ये हमारा तिरुवनंतपुरम में स्थित है। अगला प्रश्न है हमारा, अगला प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या दस, पंडित मदन मोहन मालवीय को किस नारे को लोकप्रिय बनाने का श्रेय दिया जाता है? आंसर is D, सत्यमेव जयते। पंडित मदन मोहन मालवीय को किस नारे को लोकप्रिय बनाने का श्रेय दिया जाता है? सत्यमेव जयते को। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या ग्यारह, साइमन, ये मन नहीं है, ये साइमन है, साइमन साइमन कमीशन के खिलाफ शांतिपूर्ण प्रदर्शन के दौरान उन्हें लगी चोटों के कारण दम तोड़ दिया। साइमन कमीशन के खिलाफ शांतिपूर्ण प्रदर्शन के दौरान उन्हें लगी चोटों के कारण उन्होंने दम तोड़ दिया। तो वो कौन थे जिन्होंने साइमन कमीशन के दौरान जिन्होंने जिनको चोट लगी थी और उन्होंने दम तोड़ दिया था, तो वो कौन थे? वो answer is D, Lala Lajpat Rai. अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या बारह, निम्नलिखित में से कौन सा सूक्ष्म जीवी है जो कारण बनता है, जो हैजा का कारण बनता है? हैजा होना चाहिए यहाँ पे, हैजा का, हैजा का कारण बनता है। तो आंसर क्या है हमारा, बताइए इसका उत्तर क्या होगा? आंसर इज बी, बैक्टीरिया. निम्नलिखित में से कौन से सूक्ष्म जीवी हैं जो हैजा का कारण बनता है? वो है बैक्टीरिया का। बैक्टीरिया एक रीज़न है जिसकी वजह से हैजा की, हैजा का रोग हो जाता है। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या तेरह, गांधी जी ने करो या मरो का भाषण दिया था। आंसर इज आठ अगस्त 1942 गांधी जी ने जो भाषण दिया था करो या मरो का, वो दिया था आठ अगस्त 1942 को। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या चौदह, निम्न में से कौन सा बांध मध्य प्रदेश में स्थित है? निम्न में से कौन सा बांध मध्य प्रदेश में स्थित है? आंसर इज ए तवा। ये वाला जो बांध है तवा, ये एमपी में स्थित है। और बाकी ये कोयना और उज्जैनी, उज्जनी है, इसको उज्जनी बोला जाएगा, वैसे ये उज्जनी है, उज्जनी, उज्जनी डैम, कोयना, उज्जनी और ईसापुर, ये हमारे पड़ते हैं महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में पड़ते हैं। कोयना पड़ता है हमारा कोयना नगर में, उजनी जो हमारा बांध है वो पड़ता है महाराष्ट्र के सोलापुर, ये पड़ता है हमारा महाराष्ट्र के सोलापुर ज़िले में, सोलापुर ज़िले में। और जो हमारा ईसापुर है, इसका थोड़ा सा नाम थोड़ा सा अजीब है, वो है शेम्बाल पिंपरी, ये उसके आसपास पड़ता है, शेम्बाल पिंपरी के आसपास पड़ता है ईसापुर डैम। बल्कि ये तीनों हैं तो ये कोयना, उज्जैनी और ईसापुर, ये पड़ते हैं महाराष्ट्र में ही, बस इनके थोड़े से एरियाज अलग अलग हैं, जैसे कि ये सोलापुर में हो गया और कोयना हमारा कोयना नगर में हो गया है ना, और ये ईसापुर हो गया हमारा शेवाल, शेवाल पिंपरी में हो गया, शैम्बाल पिंपरी, वैसे इसको शैम्बाल पिंपरी बोला जाएगा, शैम्बाल, शैम्बाल पिंपरी में है ईसापुर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या पंद्रह, किस भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी की आत्मकथा का शीर्षक प्लेइंग इट माई वे है? किस भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी की आत्मकथा का शीर्षक प्लेइंग इट माई वे है? जो लोग क्रिकेट क्रिकेट के शौकीन होंगे उनको तो पता होगा इसका आंसर, तो कमेंट करके बताइएगा इसका आंसर क्या है। Answer is D Sachin Tendulkar. Sachin Tendulkar. ये बुक कब, वैसे ये जो इनका ऑटोबायोग्राफी है ये कब पब्लिश हुई थी? ये हुई थी हमारी छः नवंबर 2014 को। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या सोलह, भारत के संविधान के निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद हमें धन विधेयक का वितरण देता है? धन विधेयक किस आर्टिकल के अंतर्गत आता है? ये आता है हमारा आंसर इज बी आर्टिकल 110 के अंतर्गत। क्या है? धन विधेयक। धन विधेयक का धन विधेयक की परिभाषा, धन विधेयक परिभाषा आर्टिकल 110 के अंतर्गत आता है। और जो हमारा आर्टिकल 127 है इसके अंतर्गत क्या आता है? आर्टिकल 127 आता है हमारा तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति, तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति, ये हो गया हमारा आर्टिकल 127। और जो हमारा आर्टिकल 95 है, आर्टिकल 95 क्या है हमारा? ये है हमारा अध्यक्ष के पद के कर्तव्यों का पालन करने या अध्यक्ष के रूप में कार्य करने की उपाध्यक्ष या अन्य व्यक्ति की शक्ति। फिर से बता दूं मैं आपको, आर्टिकल 95 है, उसके अंतर्गत आता है अध्यक्ष के पद के कर्तव्यों का पालन करने या अध्यक्ष के रूप में कार्य करने की उपाध्यक्ष या अन्य व्यक्ति की शक्ति। ये हो गया हमारा आर्टिकल 95। और जो हमारा आर्टिकल 123 है, इसके अंतर्गत क्या आता है? इसके अंतर्गत आता है संसद के विश्रांति काल में अध्यादेश प्रख्यापित करने की राष्ट्रपति की शक्ति। फिर से बता दूं इसका मैं एक बारी, संसद के विश्रांति काल में अध्यादेश प्रख्यापित करने की राष्ट्रपति की शक्ति। ये हो गया हमारा आर्टिकल 123। तो इसका जो हमारा आंसर था वो था हमारा इसका आंसर आर्टिकल, इसका हमारा आंसर था आर्टिकल वन एक सौ दस। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या 16, तराइन की पहली लड़ाई किस वर्ष लड़ी गई थी? तराइन की पहली लड़ाई किस वर्ष लड़ी गई थी? तो कब लड़ी गई थी बताइए? आंसर इज डी, ग्यारह सौ इक्यानवे में। और किस किस के बीच लड़ी गई थी ये तराइन की जो पहला युद्ध हुआ था, ये कहाँ किसके बीच में हुआ था? पृथ्वीराज चौहान, पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच, मोहम्मद मोहम्मद गौरी के बीच में हुआ था तराइन का पहला युद्ध। और इसमें जीत किसकी हुई थी? वो हुई थी पृथ्वीराज चौहान की। ये हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे में। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या अठारह, मस्तान शाह वली की दरगाह पर आयोजित होने वाला मेला निम्नलिखित में से कौन सा है? मस्तान शाह वली की दरगाह पर आयोजित होने वाला मेला किस निम्नलिखित में से कौन सा है? तो आंसर इज डी, धामोनी उर्स। उर्स के बारे में आपने काफ़ी बार सुना भी होगा। ये जो मुस्लिम समुदाय के ये एक त्यौहार होता है, धार्मिक त्यौहार है, जिसको बोलते हैं धामोनी उर्स। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न संख्या 19, सिपाही विद्रोह किस वर्ष समाप्त हुआ था? सिपाही वर्ष सिपाही विद्रोह किस वर्ष समाप्त समाप्त हुआ था? आंसर इज डी, अठारह सौ अट्ठावन में। अगला प्रश्न है हमारा, ये आज का हमारा आज की श्रृंखला का अगला अंतिम प्रश्न होगा, और वो ये है कि जब चींटी काटती है तो यह त्वचा के, जब चींटी काटती है तो यह त्वचा के एक अम्ली, अम्ली यानी एसिड तरल फॉर्म में कम लोग प्रविष्ट कर देती है। इसमें बेअसर करने के लिए त्वचा पर निम्नलिखित में से क्या लगाया जाता है? जब चींटी काटती है तो ये त्वचा के एक अम्लीय तरल फॉर्म में लोगों लोगों की बॉडी में एक अम्ल प्रविष्ट कर देती है, तो इस पे बेअसर करने के लिए, इस अम्ल को बेअसर करने के लिए त्वचा पर निम्नलिखित में से क्या लगाया जाता है? तो इसका आंसर क्या होगा? आंसर इज Answer is moist baking soda, यानी कि ऑप्शन सी नम बेकिंग सोडा हमारा इसका आंसर रहेगा। फिर से बता दूं मैं, जब चींटी काटती है तो एक त्वचा में एक अम्लीय तरल फॉर्म में तरल फॉर्म में लोगों की बॉडी में प्रवेश कर जाता है एक अम्ल। उसे बेअसर करने के लिए त्वचा पर निम्नलिखित में से क्या लगाया जाता है? तो अब जैसे कि आपको कोई चींटी काट लेती है तो उसमें एक अम्ल प्रवेश कर जाता है और उसमें क्या होता है कि आपको ना इचिंग सी होने लगती है वहाँ पर, उस जगह पर रेडिश रेडिश सा होने लगता है वहाँ पर। तो उस असर को कम करने के लिए बॉडी पर क्या लगाया जाता है, वो है मॉइस्ट बेकिंग सोडा, यानी कि नम बेकिंग सोडा। दोस्तों आ, ये आज का हमारा अंतिम प्रश्न था और चलिए चलते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे पर। क्वेश्चन ऑफ द डे है हमारा, चौबीसवें हुनर हाट का आयोजन 2021 में किस शहर में किया गया था और इसकी थीम क्या थी? तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि इसका उत्तर क्या है। जो जो भी स्टूडेंट इसका सबसे पहले और सही आंसर देंगे उनका कमेंट हम पिन कर देंगे जो सबसे पहले दिखाई देगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए मिलते हैं मिलते हैं आप अगली श्रृंखला में। तब तक के लिए नमस्कार। अगला नमस्कार जी।